सब्सक्राइब करें akindia यूट्यूब चैनल को, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको हर एक अपडेट मिलते रहे। और हमारे दूसरे चैनल टेक सर्जी को भी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको हर एक टेक्नोलॉजी संबंधित खबरें मिलती रहें।
स्वागत है दोस्तों आप सभी का akindia यूट्यूब चैनल में। दोस्तों ये है सेट 22 Bihar Police Constable Exam 2019-20 के लिए इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस। दोस्तों अगर आप इस पीडीएफ को फ्री में डाउनलोड करना चाहते हो तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम ग्रुप में। और साथ ही दोस्तों www.akindiajob.com की ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करके भी आप इस पीडीएफ को देख सकते हैं। दोस्तों अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है यूट्यूब पे तो सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे एक छोटा सा बेल आइकन आएगा उसे भी ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको हमारी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और दोस्तों फॉलो नहीं किया है KHABRI पे तो फॉलो कर लीजिए, क्योंकि KHABRI पे मैंने बताया है कि Bihar Police की वैकेंसी कब तक आने वाली है। साथ ही दोस्तों टेलीग्राम ग्रुप में भी आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पर आप सभी को सारे स्टडी मटेरियल्स फ्री में प्रोवाइड कराए जाते हैं। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं और इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग करके वेब पेजेस का निर्माण किया जाता है? Option A H T T P, option B S M T P, option C H T M L और ऑप्शन डी एस जी एम एल। दोस्तों इसका सही जवाब है ऑप्शन सी एच टी एम एल। जैसा कि हम जानते हैं एच टी एम एल यानी हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज है। यह एक ऐसी लैंग्वेज भाषा है जिसमें वेब पेजेस को लिखने के लिए प्रयोग की जाती है और जो भी आप किसी भी वेबसाइट पर देखते हैं वह एच टी एम एल में लिखा गया होता है। हम आपको बता दें कि 1989 में टिम बर्नर्स ली ने यह एच टी एम एल बनाया था। दोस्तों सेकंड क्वेश्चन है, सिस्मोमीटर का किसके द्वारा आविष्कार किया गया था? Option A Alexander Paas, option B Luigi Palmieri, option C Alexei Pestov और option D Ransom Eli Olds. दोस्तों अगर आप सभी को इसका सही जवाब पता है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में भी बता सकते हैं। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी लुइगी पल्मीरी। तो देखो दोस्तों लुइगी पल्मीरी जो थे वो भौतिकविद और मौसम विज्ञानी थे। लुइगी पल्मीरी के द्वारा 1855 ईस्वी में सिस्मोग्राफ का आविष्कार किया गया। और हम आपको बता दें कि सिस्मोग्राफ एक भूकंप मापी यंत्र है, इसे सिस्मोमीटर भी कहते हैं। थर्ड क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी कमी के कारण रक्त का थक्का नहीं जमता?
Option A vitamin C, option B vitamin K, option C vitamin E और option D vitamin B twelve. दोस्तों, इसका सही जवाब है ऑप्शन बी विटामिन के। तो विटामिन के का रासायनिक नाम है फिलोक्विनोन। विटामिन के की कमी के कारण ही रक्त का थक्का नहीं जमता है और रक्त का बहाव नहीं रुकता है। दोस्तों, आपको बता दें कि विटामिन के की सहायता से लीवर में रक्त प्लाज्मा यानी प्रोथ्रोम्बिन तथा फाइब्रिनोजेन का निर्माण होता है, जिससे दो से पाँच मिनट में रक्त का थक्का जमता है। दोस्तों, फोर्थ क्वेश्चन है, पेड़ों में ऊर्जा उत्पन्न करने की प्रक्रिया को किस नाम से जाना जा सकता है? ऑप्शन ए अवशोषण, ऑप्शन बी अवकरण, ऑप्शन सी प्रकाश संश्लेषण और ऑप्शन डी वाष्पीकरण। दोस्तों, इसका सही जवाब है ऑप्शन सी प्रकाश संश्लेषण। तो पेड़ों में ऊर्जा उत्पादन सामान्यतः प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से होता है। तो पेड़ों में ऊर्जा उत्पन्न करने की प्रक्रिया को प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। दोस्तों, फिफ्थ क्वेश्चन है, किस वायरस के कारण चेचक होती है? Option A rubella virus, option B varicella zoster virus, option C rabies और ऑप्शन डी वेरियोला वायरस। दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही जवाब है varicella zoster virus. Varicella zoster virus यानी चेचक यानी चिकन पॉक्स वायरस के कारण होने वाली एक संक्रामक बीमारी होती है। यानी यह बीमारी आसानी से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलती है। इससे बचाव के लिए वेरिसेला वैक्सीन या फिर टीका लगवाया जाता है। दोस्तों, सिक्स क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी ऊष्माग्राही अभिक्रिया है? ऑप्शन ए श्वसन, ऑप्शन बी ज्वलन, ऑप्शन सी पसीना निकलना और ऑप्शन डी प्राकृतिक गैसों का जलना। दोस्तों, अगर आप सभी को इसका सही जवाब पता है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन सी यानी पसीना निकलना। तो पसीना निकलना ऊष्माग्राही अभिक्रिया है, इसे इंडोथर्मिक भी कहते हैं। तो देखो दोस्तों, ऊष्माग्राही अभिक्रिया का अर्थ होता है एक ऐसी रासायनिक अभिक्रिया जो ऊष्मीय ऊर्जा का शोषण करती हो। सेवन क्वेश्चन है, दूध को दही में बदलने में उपयोग किए जाने वाले उत्प्रेरक का नाम बताइए। Option A pepsin, option B invertase, option C lactase और ऑप्शन डी डायस्टेज।
दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही जवाब है लैक्टेज। लैक्टेज दूध से दही बनाने में लैक्टेज नामक उत्प्रेरक का उपयोग किया जाता है। दूध और दही दोनों में ही लैक्टिक एसिड होता है। लैक्टोबैसिलस नामक बैक्टीरिया दूध में मौजूद लैक्टोज को लैक्टिक एसिड में बदल देती है। दोस्तों, एट क्वेश्चन है, बीबी का मकबरा किसके द्वारा बनाया गया था? Option A Humayun, option B Azam Shah, option C Babur और ऑप्शन डी औरंगजेब। दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन डी औरंगजेब। दोस्तों, बीबी का मकबरा मुगल बादशाह औरंगजेब के द्वारा बनाया गया था। यह मकबरा महाराष्ट्र के औरंगाबाद में स्थित है और हम आपको बता दें कि इसका निर्माण 1685 से 1707 में हुआ था। दोस्तों, नाइन्थ क्वेश्चन है, बोडो भाषा मुख्य रूप से किस राज्य में बोली जाती है? Option A Assam, option B Karnataka, option C Rajasthan और ऑप्शन डी आंध्र प्रदेश। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए असम। बोडो भाषा जो है चीनी तिब्बती समूह की भाषा है जो असम के बोडो में बोली जाती है और नेपाल और बांग्लादेश में रहने वाले लोग भी इसे बोलते हैं। दोस्तों, टेंथ क्वेश्चन है, विदेशी संदर्भ मुद्रा के मूल्य के घटाव को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए अवमूल्यन, ऑप्शन बी पूर्ण मूल्यांकन, ऑप्शन सी कम मूल्यांकन और ऑप्शन डी ऋणात्मक मूल्यांकन। दोस्तों, इसका सही जवाब है ऑप्शन ए अवमूल्यन। विदेशी संदर्भ मुद्रा यानी एफ आर सी यानी फॉरेन रेफरेंस करेंसी की तुलना में जब देश की मुद्रा के मूल्य में कमी की जाती है तो इस प्रक्रिया को अवमूल्यन कहते हैं। और दोस्तों, हम आपको बता दें कि भारतीय रुपए का अवमूल्यन अमेरिकी डॉलर के रूप में किया जाता है। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें और इसे शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। और हाँ दोस्तों, आप अपना स्कोर हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपने कितने क्वेश्चन सही किए। और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।